हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के स्टार्टअप gk के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम आपसे, जैसा कि आप सभी को पता होगा, पूछते हैं दस सवाल। उनमें से छः से सात क्वेश्चंस के आपको आंसर्स देने होते हैं। अगर आपने छः से सात क्वेश्चंस के आंसर नहीं दिया, मतलब आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर रहे हो, आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो इस इस वीडियो में आपको करना क्या होता है कि पर क्वेश्चंस आपको आंसर्स देने के लिए मिलता है पाँच पाँच सेकेंड्स का वक्त। आपको उन पाँच सेकेंड्स में इसके सही सही आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करने होते हैं। तो चलिए देखते हैं, जैसे कि आपके स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन आ भी गया होगा। पहला क्वेश्चन कह रहा है, भारतीय संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है? आपसे पूछ रहा है भारत का जो पार्लियामेंट होता है उसके हम अपर हाउस को किस नाम से जानते हैं? अपर हाउस को किस नाम से जानते हैं ये हमसे पूछ रहा है। ऑप्शन है आपके राज्यसभा, विधानसभा, सीनेट या हाउस ऑफ लॉर्ड्स। तो आपको करना क्या होता है, इसके आंसर्स कैसे देने होते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन लिखा, स्पेस दिया और जो भी ऑप्शन है ए है, बी है या सी है या डी है, आप यहाँ पे डैश स्पेस दे के लिख सकते हो। तो चलिए आपका समय शुरू हो रहा है। तो पाँच सेकेंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो चलिए देखते हैं भारतीय पार्लियामेंट के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है। तो विधानसभा यानी ऑप्शन नंबर बी। तो जिन लोगों ने भी विधानसभा पे आंसर क्लिक किया होगा, बहुत ही अच्छी बात है, ऑप्शन नंबर बी ही आपका होगा। आप इस वीडियो को जो है लास्ट तक ज़रूर देखिए, बिकॉज यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस करवा रहे हैं वो आपके आरआरबी और एसएससी में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। आरआरबी और एसएससी किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हो, तो दोनों स्टूडेंट देख सकते हो। साथ ही साथ इसी तरीके के एमसीक्यूज भी आपके होते हैं और ये जो भी क्वेश्चन हम ले रहे हैं लगभग प्रीवियस ईयर्स के आपके रिपीटेड क्वेश्चन है जो कि लगातार पूछे जा रहे हैं, वही सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे ले रहे हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? आपसे पूछ रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? आपके चार ऑप्शन है सरोजनी नायडू, भिखाजी कामा, एनी बेसेंट या विजय लक्ष्मी पंडित। तो आंसर्स को जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। आई होप आपने इतनी देरी में आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर भी दिया होगा। तो चलिए देखते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट यानी ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, वर्ष 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? कह रहे हैं वर्ष 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ उस समय जो भारत के बाईस जो सॉरी वायसराय थे वो कौन थे? Lord Curzon, Lord Dufferin, Lord Hardinge या लॉर्ड मिंटिंग मिंटो। जल्दी से जल्दी आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।
चलिए देखते हैं वर्ष 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड कर्जन थे, यानी ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? कह रहे कौन से ऐसे सुल्तान थे जिनके दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर फिरोज तुगलक। आंसर्स को जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो पाँच सेकेंड्स आपके पूरे हो चुके हैं, तो चलिए देखते हैं कौन से ऐसे सुल्तान थे जिन्होंने सबसे अधिक गुलाम रखा था। तो वो थे फिरोज तुगलक, यानी ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है question number five, the future of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? The future of India, Bimal Jalan, Deepak Chopra, Amitabh Ghosh या एन के सिंह। तो चलिए देखते हैं द फ्यूचर ऑफ इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो विमल जालान, यानी option number A. Books and author आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, खास करके करेंट्स में जो बुक्स एंड ऑथर्स, जो भी बुक्स के ऑथर होते हैं वहाँ से, और आपके प्रीवियस भी पूछे जाते हैं। तो ये बुक्स एंड ऑथर्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप रटेंगे। और नेक्स्ट है झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? आपसे पूछ रहा है झूम कृषि कहाँ पर की जाती है। यहाँ पे आपका उत्तर पूर्व भारत, उत्तर पूर्व भारत, दक्षिण पश्चिम भारत, दक्षिण पूर्व भारत या उत्तर भारत। आंसर्स को जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए यहाँ पे। तो पाँच सेकेंड्स आपके पूरे हो चुके हैं, तो चलिए देखते हैं झूम कृषि कहाँ पे की जाती है। तो यह उत्तर पूर्व भारत में की जाती है, यानी ऑप्शन नंबर ए। इसके अलावा अगर हम ज्योग्राफी यानी भूगोल की बात करें तो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है कौन सी कृषि कहाँ पर की जाती है। दूसरा आपके जो है कौन सा जलप्रपात कहाँ पे है, ये भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाएगी। फिर इसी तरीके से आपके और भी इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पे आते हैं, कौन सी झील कहाँ पे है, ये सारे आपके लिए इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आपको अच्छे तरीके से देख लेना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? ह्यूमन डेवलपमेंट का जो सूचकांक है वो कौन से अर्थशास्त्री की देन है? एडम स्मिथ, अमर्त्य सेन, कीन्स या महबूब उल हक। तो आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि कौन से अर्थशास्त्री ने मानव विकास सूचकांक को हमें दिया।
आई होप आपने आंसर्स को इतनी देरी में कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। तो चलिए देखते हैं मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन थी? तो महबूब उल हक, यानी ऑप्शन नंबर डी। इसके अलावा मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, आई होप आपको इस क्विज में मज़ा भी आ रहा होगा। तो अगर इस क्विज में मज़ा आ रहा है तो आप हमारे प्रीवियस क्विज देखो, बिकॉज ये सारे क्विज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हमने ऊपर भी कहा था कि ये आपके एग्जाम में इसी तरीके के एम सी क्यूज़ पूछे जाते हैं और ये हमने प्रीवियस ईयर्स को रिलेटेड ही देखा है, तो यहाँ से आपको रिवीजन हो जाएगी। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली हम एक से दो आपके क्यूज़ की वीडियोस अपलोड कर रहे हैं लगातार। आपके लगभग 200 क्वेश्चंस की यहाँ पे सेट बन भी गई होगी। तो अगर आपने वो सारे 200 क्वेश्चंस आगे जो भी हम आपके एग्जाम तक क्वेश्चंस करवाएंगे तो आपको लगभग gk के क्वेश्चंस कवर हो जाएगी जो भी आपके आ सकते थे। बाकी करंट अफेयर्स तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही, तो उसके लिए भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं। तो आप वो सारे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर चैनल में नए हैं तो, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि हम जो भी वीडियोस अपलोड करें उसके आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप हमारी एक भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, देवघर स्थित प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किस शासक द्वारा कराया गया था? आपसे पूछ रहा है कि देवघर में जो बहुत ही फेमस शिव मंदिर है वो कौन से शासक द्वारा कराया गया था उसका निर्माण? राजा फनी मुकुट राय, राजा पूरनमल, शिव बालक या रुद्र प्रताप? आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो पाँच सेकेंड्स आपके पूरे हो गए हैं। आई होप आपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। तो चलिए देखते हैं शिव मंदिर का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया। तो ये करवाया गया राजा पूरनमल के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है question number nine, Wheatstone bridge से क्या मापा जाता है? आपसे पूछ रहा है Wheatstone bridge, Wheatstone bridge से क्या मापा जाता है? विद्युत धारा को, विभवांतर को, प्रतिरोध को या विभव को? आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि किस चीज़ से क्या मापा जाता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप इसे भी अच्छे तरीके से एक बार देख लेना। आई होप आपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। तो चलिए देखते हैं व्हीटस्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है। तो प्रतिरोध मापा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है question number ten, Davis cup का संबंध किस खेल से है? आपसे पूछ रहा है डेविस कप का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट, लॉन टेनिस, बैडमिंटन या टेबल टेनिस? आंसर्स को जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।
तो पाँच सेकंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। I hope आपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर भी दिया होगा। तो चलिए देखते हैं डेविस कप का संबंध किस खेल से है, तो लॉन टेनिस से, यानी ऑप्शन नंबर बी। इसके अलावा कौन से कप का संबंध किस खेल से है, कौन से ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है, यहाँ पे खेल संबंधी जो जो क्वेश्चंस आपके हो सकते हैं। और भी इसके अलावा जो क्वेश्चंस है वो आपके क्या क्या होंगे, हमने कप ट्रॉफी आपको बता दिया। फिर इसके अलावा जो आपका आता है कौन सा अवार्ड खेल में मिलता है, ध्यानचंद अवार्ड किस चीज़ के लिए मिलता है, ये सारे चीज़। और कौन से गेम में कितने खिलाड़ी होते हैं, जैसे क्रिकेट में ग्यारह होते हैं उसी तरीके से। और आपको पूछा जाता है कौन से कंट्री का कौन सा नेशनल गेम है, ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये सारे कवर करने हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब और चैनल को सब्सक्राइब तो करें ही करें, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि और भी लोग लोग इस क्विज़ में हिस्सा ले सके और सभी को यहाँ पे हेल्प मिल सके। आपके जो भी फ्रेंड्स और रिलेटिव्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सभी को आप अपने WhatsApp group, Facebook group, Instagram group पे शेयर कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Then bye and thanks for watching this video.